दोस्तो आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं YouTube Shorts Add की YouTube Shorts Add ना केवल आपके बिजनेस को इंप्रूफ करती है बलकि आपके सब्सक्राइबर जो आपको अगर आपके चैनल पर सब्सक्राइबर इंक्रीज करने है तो YouTube Shorts Add आपकी काफी मदद करती है तो YouTube Shorts Add आपको कैसे र अप्लीट देखना है और वीडियो को स्टाट करने से लिए बता तो जिस भी स्टूडेंट ने हमारे डिजीटल स्वर्म चैनल सब्सक्राइब कर लेना वैल आइकन को प्रेस कर देना क्योंकि हम आपके लिए डिजीटल मार्केटिंग से रिलेट एफिलेट मार्केटिंग स सारी वीडियो से चैनल पर लाते रहते हैं तो चलिए बात करते हैं यूटूब स्वाट्स एट प्रॉपर तरीके से कैसे रन करने जिससे आपके बिजनिस में भी कनवर्जन आप ला सके हैं या फिर आपको फॉल्वर्स बगरा इंक्रीस करने हैं तो यूटूब बगरा सब्सक्राइबर को इंक्रीज कर सकते हैं चलते हैं सबसे पहले यूटूब स्वाट सेट रन करने के लिए आपको गूगल एड्स अकाउंट पर आ जाना है अगर अभी तक आपके पास आपको क्लिक करना है यूटूब स्वाट सेटर करना है तो हम इन में से अभी ले रहे हैं क्रिएट आपको गॉल गाइडन्स यह हम ऑपजेक्टिव चूज कर रहा है कोई मैं अभी गोल लेके नहीं चल रहा हूं एड है तो यहां पर वीडियो आपके एक सब टाइप होगा तो उसमें आपको कस्टम वीडियो केमपें ही स्लेक्ट रहने दिना है और आपको कॉंटिन्यू करना है तो जैसे ही आप कॉंटिन्यू करेंगे आपके समने यह इंटरफिस आएगा अब आपको क्रिएट करनी है प्रोपर तरीके से करना है केमपेंग का नेम देने के बाद यहां पर बिडिंग स्टेट्ची है तो यहां पर हमेने मैक्सिमम सीपी भी स्लेक्ट किया हुगा है आप चाहूं तो इसको चेंज कर सकते हो अभी के लिए यहां पर टोटल वजट है तो मानके चलते हमारा वजट है वन थाउजन य हम यह दूनों अलेक और लेडी चेक्ट रहेंगे इसको मैंने क्या किया है अंचेक किया है आप इसको अंचेक कर दिना एंड थेन हम चलते हैं कंट्री में तो जो भी आपकी टार्गेटेट कंट्री है वो आप स्लेक्ट कर लेना ऐसे आप इंडिया में एड दखाना चाहते हैं और कोई कंट्री में दखाना चाहते हैं वो आप यहां से लोकाशन से सिलेक्ट कर सकते हैं इसके बाद एक आप इसको डार्गेश के लेंग या पर सलेक्ट कर सकते हैं अप थोड़ा से स्क्रॉल्ड डाउन करतेors पे नहीं जाना है अब थोड़ा सा एडिशनल सटिंग पर आपको चले जाना है यह है additional setting क्योंकि हम add जो run करने वाले हैं वो youtube shorts एड रन करने वाले हैं तो मैं laptop और other devices tablet पर नहीं दिखाना है हम cable mobile पर अपनी add दिखाने वाले हैं तो यह पर आपको set specific targeting device पर click करना है tablet, tv screen यह uncheck कर दिना है और आपकी cable add यहां पर दिखने वाली है mobile phones में तो यह मैंने सारे uncheck कर दिये हैं थोड़ा से scroll down करते frequency capping आता है कि आप अपनी एक add को कितनी बार like किसी device में दिखाना चाहते हैं 7 days में कितनी बार दिखाना चाहते हैं 3 days 4 days में कितनी बार दिखाना चाहते हैं वह आप frequency capping से आप set कर सकते हैं किसी भी वीडियो की frequency add schedule बगएर आप time बगएरा set कर सकते हैं third party measurement भी आप यहां पर देख सकते हैं and then थोड़ा से scroll down करते हैं एग ग्रॉप का name change करना है वह आप change कर सकते हैं फिर आते हैं demographics के section में अब demographics के section में आपकी यूटूब sorts है आपके एज की लोग को दिखाना चाहते हैं वह आप यहां से एज को uncheck कर सकते जैसे की check uncheck कर सकते जैसे की मैं देखाना चाहता हूं मानके चलो 18 to 24 तो मैं सब्सक्राइब जिसको आप दिखाना चाहते हैं वह आप यहां सेट कर सकते हैं प्रॉपर तरीकिशे तोपिक्स में जरूरा ना क्योंकि जो अपकी add run होगी आपके किसी particular topic पर मतलश मतलब mayra which 에는 गवर चेनल है तो topics की ओपर आना है कि न यहां पर आपकी जिस में कर लेक कर लिए जिस वी डाएप के वीडियो और आपको select कर ले आ मान के चलता हूँ में जो चैनल है business related है तो मैंने यहाँ पर बिजनेश select कर लेना है आप अपना topic यहाँ पर जो भी आपका topic है वो आप select कर लेना के इसके बाद आता है create your video एड तो यहाँ पर आपको देखो YouTube पूर्ट साइट रन करने से पहले आपको अपना एक सौट तो वीडियो आपको अपने चैनल पर upload कर देना है आप चाहो तो पॉबलीक रहा हो, चाहो तो अनलिष्टेट रहा हो लेकिन एक सौट टाइप का अच्छा वो sort वीडियो मोवाइल में भी sorts की form में open होना चाहिए और ये वीडियो आप इसको upload कर दें as a sort ठीक है तो मेरी चैनल पर sort डले हुए है तो मैं अपने चैनल का एक कोई वीडियो ले लेता हूं sort वाला सो यह सारे sorts हैं तो मैं इन मैंसे कोई sorts ले लेता हूं जैसे मैंने यह ले लिया ठीक है इसकी length भी आप देख सकते है 42 सेकेंड का है तो हम यह आपर select कर लेंगे skippable in stream and then हम थोड़ा सा scroll down करेंगे पहले इसकी link को हम copy कर लेंगे ठीक है अब हमने यहाप इसको पेस्ट कर देंगे कि इसको भी हमने पेस्ट कर दिया ठीक है इन दोनों को हमने यहाप पेस्ट कर दिया है और call to action में हम क्लिक करते हैं यहाँ पर हम डाल देते हैं कोई call to action लाइक या फिर मैं ऐसी रेंट दम दिख देता हूं सब्सक्राइब ठीक है सब्सक्राइब के लिए बना रहे हैं तुमने यहाप रिख दिया सब्सक्राइब हेड्लाइन डाल देता है डाल देते हैं यहापर add कर देना फिर आपको कोई thumbnail auto generated चाहिए तो auto generate तो आई जाएगा कोई आपको उपर से upload करना है देन upload कर सकते हूं यह add creation में हमने एक add create कर लिये है अब और भी यहाँ से add create कर सकते हो new video add और like list create कर सकते हूं अब यहाप एक CPV है तो CPV जो भी जैसे इंडिया मैं मान के चलो automatic बता रहा है कि यहाँ पर 0.82 तो दे दो बट मैं यहाँ पर एक रुपए दे देता हूं तो यहाँ पर मैंने दे दिया and then यहाँ पर data आ जाएगा इतने views आएंगे इतने impression आएंगे इतना cost जाएगा average वीच्व का 0.07 and then हम इसको create कर देंगे यह अबने इसको create कर दिया हम continue to campaign करेंगे अब आमने इसको continue to campaign कर दिया यह especially YouTube shorts के लिए था तो यह shorts section में चला जाएगा अब एक चीज़ याद रखना यह जैसे यह अप प्रूब हो जाए देन आप अपनी एड को start कर सकते हैं यहाँ से भी बहुत सारी चीज़े अरेट कर सकते हैं audience and keywords and जो भी आपका है like devices बगरा जो तेंग वास तेंग वाचिंग वाचिंग इस वीडियो